नमस्कार दोस्तों, कुछ लोग अपना थोड़ा सा समय बचाने के लिए अपना जान को जोखिम में लगा देते हैं। कई बार कुछ लोग रेल फाटक जब बंद रहता है तो उस रेल फाटक के नीचे से पार करने की कोशिश करते हैं। ऐसा ही एक घटना हुआ है दोस्तों उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर से। वहाँ पे एक आदमी नीचे से पार करने का कोशिश कर रहा था। उसी बीच क्या हुआ, उसका गाड़ी गिर गया नीचे। आप पिक्चर में देख सकते हैं। यह घटना दोस्तों उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर से है। अनवरपुर कासगंज रेल रूट पर कासगंज की तरफ से एक ट्रेन आ रही थी। उस बीच रावतपुर का रेलवे फाटक बंद था और एक आदमी पार कर रहा था और जैसे ही रेल पटरी के नज़दीक आया उसका बाइक गिर गया। बाइक गिरने के बाद तुरंत गाड़ी आ गया। आप देख सकते हैं वीडियो में किस तरह हालत कर दिया उस बाइक का। पिक्चर में आप देख सकते हैं कि वह बाइक इतना चकनाचूर हो गया है कि जैसे कि उसको अब झाड़ू से बाहर के लेके जाना पड़ेगा। फ़िलहाल दोस्तों वह आदमी वहाँ से भाग गया, लेकिन आरपीएफ उसका बाइक नंबर की मदद से उसको तलाश कर रही है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, अभी रेल फाटक बंद रहे तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है, भले ही कितना अर्जेंट काम हो। रेलवे फाटक पर दोस्तों छोटी सी लापरवाही आपकी बहुत ही बड़ी जान की दुश्मन बन सकती है। रेलवे फाटक पर आपकी छोटी सी लापरवाही बहुत बड़ा घटना का कारण बन सकता है। और दोस्तों यहाँ एक आदमी का घटना का सवाल नहीं है, हज़ारों पैसेंजर बैठे हुए हैं, उन हज़ारों पैसेंजर को भी नुकसान हो सकता है, गाड़ी डिरेल भी हो सकता है, ऐसे कई सारे घटना हो सकती है। आशा करता हूँ कि आप सुरक्षित रहिएगा, सावधान रहिएगा।